वन दरोगा भरती आउडियो प्रक्रण में तीन गिरफ्तार तो वन दरोगा भरती में जुगाड से नोकरी दिलाने से जुड़े वाइरल आउडियो प्रक्रण में STF ने तीन लोगों को गिरफ्तार कर लिया है तीनों आरोपी रुड़की से पकड़े गए हैं पुस्ताज में पर चला की आरोपी बिना किसी जुगाड के योगों को जहांसा देकर रकम ले रहे थे उत्राखण में कुछ माहिने पहले वंद्रो का भरती होते ही एक ओडियो वायरल हुआ था इस ओडियो में जुगाड से नोकरी दिलाने का जिक्र किया गया STF ने इस मामले में जाच की SSP STF अजय सिंग ने बताया की मामले में सुधिर पुत्र रगुनात निवासी सेनपूर मंजीत पुत्र मेग सिंग निवासी इब्राहिमपूर रुडकी से गिरफतर किया गया आरोपियों में तीन मुबाइल एक लेप्टॉप वो फरजी न्यूकती पत्र बरामद हुए है पुलीस भरती में देरी से बिरोजगार नाराज पुलीस सिपाही भरती में फिर अटकने पर बिरोजगारों ने आक्रोच चताया सरकार और आयोग पर भरती में जान बुचकर देरी करने का अरोप लगाते हुए बिरोजगारों ने बीस नौमबर तक आवेदन प्रक्रिया सुरू ना होने पर अंदोलन की चतावने दिया है परदेश में साथ साल बाद पुलीस भरती की तैयारी चल रही है पुलीस मुख्याले में अधिस सेवचेन आयोग को भरती पर स्थाव भेज दिया गया है बिरोजगारों की याचिका का हवाला देकर आंदोलन प्रक्रिया सुरू नहीं कर रहा है जबकि बिरोजगारों की याचिका पहले ही खालिज हो चुकी है इस तरह कोट में इस समय भरती को लेकर कोई वाद लंबित नहीं है राम कंडवाल के मताविक पर देश में आचार सहिता लगने वाली है यदि अगले महीने तक आवेदन प्रक्रिया सुरू नहीं हुई तो अप्रेल तक नई सरकार के गठन का इंतिजार करना पड़ेगा ऐसे में यदि 20 नवंबर तक पुलीस भरती प्रक्रिया सुरू नहीं हुई तो बिरुजगार आमरण अंसन करने को मजबूर होंगे कंडवाल ने कहा कि आयोग आवेदन प्रक्रिया सुरू कर दे उम्र संबंदी विवाद बाद में भी हल हो सकता है आवेदन में देरी के चलते बड़ी संख्या में युवा उम्र सीमा पार कर जाएंगे भाजपा सरकारी करमचारी बने 3200 लोगों के नाम बता दे मैं राजनिती छोड़ दूँगा तो पूरो मुख्यमंतरी हरी सावत ने राजया चुनाव संजान समीती के इस नियुजक हरी सावत ने भाजपा को चुनोती दी है उन्होंने कहा कि यदि भाजपा अपने 5 साल के कारिकाल में 3200 ऐसे लोगों के नाम बता दे जिने सरकारी नोकरी दी गई है तो वे राजनीती छोड़ देंगे हल्दवानी में गुरुवार को आज़ित संग खनाद जन सवा में हरी सरावत ने या एलान किया है जल्द भरे जाए विभागों में रिक्तपद कॉंग्रेस ने भी विभागों में रिक्तपदों को जल्द भरे जाने की मांग किया साथ ही जिन भरतियों पर पेंच है उन्हें भी दूर कर भरते पर क्रिये सुरू करने की मांग की ताकि बिरोजगार भटक रहे परदेश के अधिक से अधिक युवाओं को रोजगार मिल सके ब्रिस्पतिवार को मानगर कॉंग्रेस अध्यक्ष लालचन सर्मा के ने दूतमे परदेशी मंडल ने उत्रा खंड अधिस से आयोग के रायपूर इस्थित कर ले में मुलाकात क इस सम्बंद में सचीव को ग्यापन सौपा गया कॉंग्रेस महानगर अध्यक्ष लालचन सर्मा ने खा की साथ साल से अधिक समय बाद सुरू हुई पुलीस सिपाई भरती पर किरिया एक बार फिर अटक गई है जिससे सेक्ड विरुजगार युवक मायूस है तो विभीन विभागों में रिक्ता पदों को भरे जाने के संबंदी सचीव उत्रा खणने सवेच एनायोग को ग्यापन सौपते कॉंग्रेशी ऐनायोएस डियरड परस्चिट उने दिया धरना तो सिचक भरती है हमें सामील करने की मांग पर ऐनायोएस डियरड परस्चिट अपने परिवार के साथ-ईक्ता भीहार में धरने पर बैठे उनका कहना है कि जब तक सरकार उनकी नहीं सुनती हुए यहीं बैठे रहेंगे एक मास से अंदर्ण कर रहे हैं कई कूछ भी कर चुके हैं लेकिन सरकार सुनने को राजी नहीं या उन्होंने आरोप लगा है कि सरकार सिर्फ उनकी सुनती है जिन से उन्हें चुनाओं मेहार का खत्रा है लेकिन एने वेस डियलर्ड परसितों को कम आकना सरकार की भूल होगी सोसल मीडिया पर पेपर लीक की पोश्ट वाइरल तो सोसल मीडिया में साय का अभियोजन अधिकारी की परिच्छा से पहले ही पेपर लीक होने की पोश्ट वाइरल हो रही है इससे आसंकित अभियर्थियों ने पेपर इस्तिकित कराने की मांग किया है उधर लोग सिवा आ योग की ओर से 21 नॉवंबर को APO की परिच्छा कराई जाएगी 63 पदों के लिए लगबग 45,000 अभियरतियों की ओर से परिच्छा दी जानी है लेकिन परिच्छा से पहले सोचल मीडिया में पेपर लीक होने या फिर लीक होने के मैसेज वाइरल हो रहे हैं बात करते जोप अलट को लिगर के तो कनिक्स का अभियांता साइत बिभिन पद रिक्ट तो 399 पदों पर भरती निकले हुए जिसके लिए 17 नॉवंबर तक आवेधन कर सकते हैं ऑज़ए भरति के दर्यतिया अ निकली हुई जिसके लिए बैस 뚜ुष्ट को थो कर्सक्रान्स हों रेलवेए में कि लिए इसके लिए दिसम्बर अब्शंब buy धन कर सकते हैं झाल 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 झाल